नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। 8 नवंबर 2022 को साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने वाला है। 8 नवंबर को लगने वाले चंद्र ग्रहण का पांच राशियों पर सबसे ज्यादा असर होगा। ये पांच राशियां कौन सी हैं, ग्रहण का इन पर क्या असर होगा, ये पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहें हमारे साथ। साल 2022 का आखिरी चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को लगने जा रहा है। वैसे तो चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण एक भौगोलिक घटना है, लेकिन शास्त्रों में इसका बहुत अधिक महत्व माना जाता है। ग्रहण का नकारात्मक असर न केवल लोगों के जीवन पर पड़ता है, बल्कि इसका असर पूरी धरती पर पड़ता है। 25 अक्टूबर 2022 को सूर्य ग्रहण लगा था। ऐसे में 15 दिन के भीतर ही साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। ऐसे में कुछ राशियों पर इसका दुष्परिणाम देखने को मिल सकता है। आइए जानते हैं वे राशियां कौन सी हैं। तो पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें हमारे साथ। वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों के लिए ये चंद्र ग्रहण शुभ नहीं है। आपको इस दौरान अपने सेहत का ख्याल रखना चाहिए। साथ ही ग्रहण के दौरान कोशिश करें कि किसी भी नए काम को शुरू करने से दूर रहें। मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों पर भी साल का आखिरी चंद्र ग्रहण बुरा असर डालने वाला है। इस दौरान आपके खर्चे काफी बढ़ सकते हैं, साथ ही मानसिक तनाव की स्थिति भी आ सकती है। कन्या राशि। चंद्र ग्रहण के बाद कन्या राशि के जातकों को पूरे पंद्रह दिन सावधान रहने की जरूरत है। किसी भी तरह के अनावश्यक खर्चे से दूर रहें, वरना आर्थिक नुकसान हो सकता है। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लोगों को ग्रहण के दौरान संभल कर रहने की जरूरत है। इस दौरान पैसे में जुड़ा हुआ कोई भी काम करने से पहले काफी सोच विचार करें, वरना आपका बड़ा आर्थिक नुकसान हो सकता है। मेष राशि। चंद्र ग्रहण का प्रभाव मेष राशि पर भी पड़ सकता है। इसके प्रभाव से मेष राशि को धन हानि के साथ कुछ स्वास्थ्य समस्याओं का भी सामना करना पड़ सकता है, इसलिए सावधान रहें। ग्रहण के प्रभाव से बचने के लिए इन सभी राशियों को सावधानी बरतनी है। ग्रहण के दौरान कोई भी शुभ कार्य ना करें और ग्रहण समाप्त होने के बाद दान पुण्य करें। आपका दिन मंगलमय होगा। धन्यवाद।